शुभबाद मेरे मत्यप्रदेश वासियों, मेरे नाम je Dr.Prakash Satwani, मैं Kolumbeda University New York पीडियेट्रिचन हूँ मेरे साथ हैं मेरे धरमपत्नी Dr. Sunita Satwani जो भी, वो भी एक पीडियेट्रिचन है आज हम आप लोगों के साथ अपनी coronavirus journey शेयर करना चाहेंगे जैसा कि आपको मालूम है डाक्टर होने के नाते हमें पेशिंट्स देखने पड़ रहे हैं नियॉयोर्क में काफी पेशिंट्स हैं जिनको करोना वाइरस हो गया है और मैंने भी कुछ पेशिंट जिनको करोना वाइरस था उनकी देखबाल की 31 तारीक की शाम को मुझे अचानक से कमजोर महसूस होने लगा मेरे को गले में दर्द था और 1 एपरिल को मुझे अचानक बहुत शरीर में कमजोर महसूस होने लगा उसके अलावा पूरे शरीर में बहुत जादा दर्द हो रहा था यह दर्द जो देश में लोगों को डेंगू का बुखार होता है जिसमें की हड़ी तोर दर्द होता है वैसी ही फीलिंग थी दर्द दो दिन तक रहा बहुत जबरदस्ट और कमजोरी भी दो दिन तक रही बहुत जबरदस्ट तीन एपरिल की रात को और चार एपरिल को मुझे जोर से बुखार आने लगा लगभग 101 से 102 डिगरी के बीच में और काफी ठंड महसूस हो रही थी बुखार ठीक न होने के कारण मैं एमर्जेंसी रूम गया वहां पर अपने इंवेस्टिगेशन करवाए इंवेस्टिगेशन में सबसे पहले जो नाक का जो स्वाब होता है वो लिया और चेस्ट एक्सरे किया नाक के स्वाब में कोरोना वायरस पाया गया सबसे अच्छी बात यह थी कि जो मेरा चेस्ट एक्सरे था उसमें नूमोनिया नहीं था एमर्जेंसी रूम में मेरे को हैड्रॉक्सी क्लोर्केण दवाई चालू की गई थी हाई रॉक्सी क्लोरो कुेन लेने के बाद मुझे काफी स Śैडसाब्वेक्ट हुए सब अच्छ क्लोरो के नहीं ले पाया परन्तु हाइड्रोक्स्क्लोरिकिन के जितने भी डोजेज लिए उसके बाद मेरा बुखार ठीक हो गया चार एपरिल से आठ एपरिल तक मुझे कमजोरी महसूस हुई और आठ एपरिल के बाद मेरे सिंटम्स धीरे-धीरे बहतर होने लगे और आज 12 एपरिल है और मैं पूरी तरह से स्वस्थ हो चुका हूँ इन लगबग दो हफ्तों का जो सफर था काफी मुश्किल था हमें कई बार ऐसा लगा कि मेरी हालत बहुत खराब हो रही है और मुझे शायद हास्पिटल में एड्मिट करना पड़ेगा करूँ किए कि इस दौरान मेरी धर्म पत्नी डाक्टर सुनृ साथ्वानी को बोलूंगा कि वह आपको बताएं उन्हीं कैसे के की जो कि अपने अपने ches mossल halo यह拥श way और के कर सकते विसे वी इंधा कई कारओंगी की यह दो How can we go है और आपको बहुत कमजोर कर देता है तो आप सबसे पहले तो हिम्मत ना हारे अगर आप स्वस्थ हैं और आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है तो मोस्ट लाइकली आप अच्छे हो जाएंगे जैसे हम दोनों हो गए है अभी तो अगर आपको कोरोना वाइरस हो जाए तो सबसे पहले आप यह करें कि अपने आपको दूसरों से अलग कर लें और उसके अलावा अगर आपके पास मास्क है त हुआ होते है और आपके पास सानि टाइजर है तो हाथ को से सानि टाइज करते हैं जो चीज इसमें सबसे ज़्यादान हैप करती हैं या मदर करती है वह है बहुत ár temps अं बहुत सारा पानी और उसमें अगर आप चाहें तो और जिया थिस निंद्रिकी आपको था जो से रृ होईगी लेकिन आप फर 10 मिनिट में एक एक सिप करके लेते रहें इसके अलावा जो दूसरी चीज है वो है नमक पानी से गारगल करना और उसके अलावा जो दूसरी चीज है वो हैं स्टीम और भाप लेना तो अगर आप इतना ही 3-4 चीजे करेंगे तो आपको बहुत अगर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है या खासी हो रही है तो आपने डॉक्टर को जरूर कॉल करें आम शूर यह चोटे-चोटे तरीकों से और पानी से आप पीने से आपका सेहत बेटर हो जाएगी जो सबसे में मुता है जैसे कि आप न्यूस में सुन रहे हैं कि क काफी लोगों की डेथ हो रही है और जो डेथ हो रही है वह निमोनिया होने के कारण हो रही है तो जो बहुत जरूरी है कि आप अपने लंग स्वस्त रखें अगर आप स्मोक करते हैं तो स्मोक करना बंद कर दें और न्यूयोर्क सिटी में जो काफी डेथ हुई हैं जो जो तो आपके घर में अगर बुजरुबार हैं जिनको और भी तकलीफें हैं कृपया करके उनका सबसे ज़्यादा ख्याल रखिए उनको अगर घर में किसी को भी थोड़ी भी सर्दी खासी हो रही है तो आप अपने बुजरुबार लोगों को उनसे दूर रखिए जहां तक डेटा का सवाल है 95% से ज़्यादा लोग ठीक हो जाएंगे करोना वाइरस से ग्रस्थ होने के बाद तो आपको उस डेटा पर भी ध्यान देना है क्योंकि हम लोग अभी इतनी न्यूस देख रहे हैं और न्यूस में जो सबसे ज़्यादा बताया जाता है कितने लगेगा कि बहुत सारे लोग ठीक हो रहे हैं तो हम लोग आपको यह मैसेज देना चाहते हैं कि करोना वाइरस अगर हो भी जाता है कपु हो जाएंगे अगर आपको सांस लेने में नहीं है टो चैंसे है कि अपने तो श् donnा स्ट हैं टो यहां गर में जैसे कि आप लोग योगा कृपाल भात कि somos नहीं है और और उंचान सकते हैं और जेस्ट really रखने की जो भी स्ट्राटेजी आप यूज करें करिये और एक इंपोर्डेंट चीज है कि जो आपका जो नाख है वो बंद हो जाता है तो जिस अगर आप भाब लेते रहेंगे तो आपका नाख खुला रहेगा उससे शरीर में लंक्स में जाता रहेगा और शरीर में जाता है कि आप लोग को कोरणा वारिस नहीं होगा अगर हो भी जाएगा तो most of you will get better so good luck and thank you very much